निर्सा के कालुभातान ओपी शेत्र के सिमुलदान में एक विवाहित महिला को उसके भतीजे ने कुलहाडी से हमला कर मौत के घाट उताव दिया। घटना में मृतिका के पती फनी भूशन मंडल ने भतीजा आशिश मंडल पर हत्या कारोप लगाया है। बताया जा रहा है कि प्रति दिन की भाती मृतिका के पती फनी भूशन मंडल दैनिक कारे के लिए घर से बाहर गया हुआ था। सुबह तक्रिबन दस बजे गाओं के आशिश मंडल महिला के घर पहुँचा जिस वक्त महिला घर पर अकेली थी और युवक आशिश मंडल हत्या कर मौके से फरार हो गया। सुचना मिलने पर कालू अथान पुलिस अपने दलबल के साथ घटना स्थल पर पहुँच कर शव को कबजे मिले कर मामले की तफ्तीश में चुट गई। घटना के संबन में सरकिल इंस्पेक्टर नयान सोक दादेल ने कहा कि पुराने किसी विवाद को लेकर भतीजा ने घर में घुसकर अपनी चाची को कुलहाड़े से हत्या कर दिया। जहां मौके पर ही मौत हो गई। जैसे हम यहां घटनारतल पहुचे तो देखे और लोग बताया कि उपना चाची को ही अपना कोई मेतर के लेके उसे खुनूस था पुराना खुनूस उसी में आज कुछ हुआ और उसका हस्बन बाहर था उसी में बुस्टा में आखे तांगी से मार के हाथ्या कर दिया है। इसका आगी करवाई कर क्या है। इसका आगी करवाई पोस्टमाटम के लिए भेजाया है और उसको अविलम हम लोग रपतार कर लेंगे चोकि वो नून पार